ओम श्री हरिनारायण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ज्योतिष के चैनल Bhagyoday Jyotish kendra के इस वीडियो में। साथियों, कई बार आप लोगों के जो प्रश्न होते हैं उनके उत्तर देने में मुझे काफ़ी खुशी मिलती है, क्योंकि वह जो प्रश्न होते हैं आपके वह सार्वभौमिक होते हैं और सभी के उपयोग के होते हैं। जैसा कि आज का प्रश्न है कि आखिर पंचक होता क्या है, किस प्रकार से पंचक का निर्धारण होता है, कौन सा समूह है नक्षत्रों का जिसके वजह से ये पंचक होता है। इसके अलावा पंचक में क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या नहीं करना चाहिए, कौन से कार्य इसके वर्जित हैं, कौन से वर्जित नहीं हैं, और पंचक के प्रकारों के बारे में भी आज हम थोड़ा सा डिस्कस निकालने की कोशिश करेंगे। साथियों, सबसे पहले ज्योतिष शास्त्र में पंचक का बहुत अधिक महत्व है। खास तौर पे जब भी किसी की कोई मृत्यु होती है, मृत्यु के समय में सभी के दिमाग में एक सवाल हमेशा आता है कि कहीं जो ये जातक या जिस भी व्यक्ति की मृत्यु हुई है, कहीं उसकी मृत्यु पंचक में तो नहीं हुई, क्योंकि पंचक में ऐसा माना जाता है कि अगर किसी की मृत्यु पंचक में होती है और उसका दाह संस्कार पंचक में होता है तो कहीं ना कहीं वह अपने खून संबंधित जितने रिश्तेदारी वगैरह होती हैं उन सब में से अगले एक वर्ष में ही कम से कम पाँच व्यक्तियों की मृत्यु भी हो जाती है, ऐसा लोग मानते हैं। इसलिए शायद पंचक को जानना ही बहुत आवश्यक है कि क्या सच में से डरने की ज़रूरत है, कि क्या कुछ उपाय भी है जिससे कि हम पंचक से या पंचक के दुष्प्रभाव से बच सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि आखिर पंचक होता क्या है। साथियों, चंद्रमा का जो भ्रमण काल सभी नक्षत्रों में होता है, उसी के अनुसार यह हमारी जो तिथियां होती हैं उन तिथियों को हम लोग निष्कर्ष निकालते हैं। और आप लोगों को पता ही है कि चंद्रमा लगभग ढाई दिन में एक राशि पार करता है और एक राशि में क्योंकि लगभग लगभग सवा दो के आसपास नक्षत्र होते हैं, तो प्रतिदिन चंद्रमा एक दिन एक नक्षत्र को पार करता है और लगभग सत्ताईस अट्ठाईस दिन में सभी सत्ताईस अट्ठाईस नक्षत्रों को पार कर लेता है। जब इस भ्रमण के दौरान चंद्रमा कुंभ राशि में और मीन राशि में में प्रवेश करता है, यानी कि चंद्रमा जब धनिष्ठा नक्षत्र के अंतिम दो चरण में प्रवेश करता है, तब से पंचक प्रारंभ हो जाता है। और धनिष्ठा के बाद शतभिषा, पूर्व भाद्रा, उत्तरा भाद्रा और रेवती, इन नक्षत्रों में जब तक चंद्रमा रहता है तब तक के समय को पंचक कहा जाता है।
पंचक के समय को कई जगह पे बहुत ज़्यादा खराब माना जाता है, क्योंकि ऐसा कहते हैं कि जो अंतिम पांच नक्षत्र होते हैं वो ज़्यादा शुभ नहीं होते, इसलिए इन पांच नक्षत्रों के समूह को पंचक कहा गया है। अब यहाँ देखते हैं कि वो कौन-कौन से कार्य हैं जो कि पंचक में नहीं करने चाहिए या फिर इनका निषेध माना जाता है। साथियों, पंचक में दक्षिण दिशा की यात्रा को हमेशा अवॉइड करना चाहिए या फिर दक्षिण दिशा की यात्रा को नहीं करना चाहिए। इसके अलावा छत पर और मकान पर छत नहीं डलवाना चाहिए। किसी भी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो जब मृत्यु होती है तो उस समय में अलग-अलग लोगों के अलग-अलग मत हैं। कई जगह पे तो ऐसा भी कहा जाता है कि यदि पंचक के समय में किसी की मृत्यु होती है तो उसके साथ पांच पुतले, कई बार जौ आटे के मिले हुए, कई बार लोग जौ और चावल के आटे के मिला करके पुतले बनाते हैं और उसके साथ उसका दाह संस्कार करते हैं। इससे कि होने वाले जो दुष्प्रभाव है उससे काफ़ी हद तक बचा जा सकता है। यह प्रथा हर जगह पे अलग-अलग होता है। कई जगहों पे यहाँ पे पिंड या पिंड, अ, कुछ पिंड बना करके भी इनका दाह संस्कार किया जाता है। तो यह अलग-अलग जगह पे अलग-अलग मत है। इसके अलावा किसी भी हालत में जलाने वाली चीज़ों को इकट्ठा नहीं करना चाहिए। जैसे कि पुराने ज़माने में, पुराने समय में लकड़ियों को इकट्ठा करते थे जलाने के लिए या खाना बनाने के लिए, तो उस समय उसको भी निषेध माना जाता था। इसके अलावा खाट बिनना या फिर चारपाई बनाना निषेध माना गया है। अब बात कर लेते हैं कि पंचक आखिर कितने प्रकार के होते हैं। पंचक मुख्य प्रकार से पांच प्रकार के होते हैं। रोग पंचक, राज पंचक, अग्नि पंचक, मृत्यु पंचक, चोर पंचक। यह पं, जो पंकज पंचक होते हैं इनको सबसे ज़्यादा माना जाता है। जब भी पंचक रविवार को प्रारंभ होते हैं तो रोग पंचक उसे कहा जाता है। इस समय में ज़्यादातर लोगों को रोग आदि होने का खतरा रहता है। राज पंचक जब सोमवार से पंचक स्टार्ट होते हैं तो इसको राज पंचक कहा जाता है। यह काफ़ी शुभ माना जाता है। अग्नि पंचक जब मंगलवार को पंचक स्टार्ट हो तब अग्नि पंचक माना जाता है। ऐसे में कहा जाता है कि इस समय में अगर पंचक स्टार्ट होते हैं तो कई बार अग्नि से भय होने के चांसेस होते हैं। शनिवार को जब पंचक स्टार्ट हो तो वहाँ पे मृत्यु पंचक होता है और शुक्रवार को अगर पंचक स्टार्ट हो तो वहाँ पे चोर पंचक होता है। यहाँ पर एक बात और बताना उचित है कि बुधवार को और गुरुवार को पंचकों से थोड़ा सा दूर रखा गया है।
मुझे उम्मीद है कि आज का जो ये वीडियो था आप लोगों को काफ़ी हद तक समझाने में सक्सेस मैं सक्षम रहा हूँ मैं कि आखिर पंचक होते क्या है, इसे किस प्रकार से हम जानते हैं। इसके अलावा पंचक के बारे में आने वाले वीडियोज़ में मैं काफ़ी और चर्चाएं करूंगा और उम्मीद करता हूं कि यह जो मेरी वीडियो है उससे आप लोगों को काफ़ी सारी ज्ञान वाली बातें सीखने को मिली होंगी और आगे भी ऐसी वीडियो मिलती रहें। इसके लिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका जानकारी को अपने साथ रख पाएँ और इसके बारे में समझ पाएँ। धन्यवाद।